आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप Apple Watch Ultra को अपने Android and iOS डिवाइज में कनेक्ट कर सकते हो उसी के साथ मैं आपको ये भी बताऊँगा कि कैसे आपको दोनों डिवाइजिस में कस्टुमेज वाल पेपर को सेट करना है अगर आप चैनल पे फर्स्टम आयो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चलिए कर लेते हैं वीडियो को स्टार्ट वाच को कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपको एक एप्लिकेशन को डाउनलोड कर लेना है जिसका नेम है डेली फिट अगर आपको यह application scan करने के बाद नहीं मिलती या फिर play store पे नहीं मिलती इसका link मैंने आपको description में provide करवा दिया है guys यहाँ पर मैंने अपने phone में already application को download कर रखा है चलिए मैं इसको open कर लेता हूँ then screen पर आपको दो instructions देखने को मिलेगी आपको दोनों को easily ok कर देना है उसी की साथ permissions मांगेगा आपसे कुछ आपको easily allow कर देना है सभी permissions को allow करने के बाद आपको device वाले option पर चले जाना है और अगर आप यह सोच रहे हो कि मैं directly bluetooth के साथ watch को connect करके music and calling कर सकता हूँ so आप गलत हो top corner पर आपको connect का option देख रहा होगा वहाँ पर आपको easily click कर देना है then यह आपसे location मांगेगा आपको ok कर देना है यहाँ पर आपको 3 options मिलेंगे आपको high accuracy पर click कर देना है और अगर आप मेरे 730 procedure को कर रहे हो so आप लगबग 50% procedure connection का complete कर चुके हो यह procedure clear होने के बाद आपको easily bluetooth को on कर देना है उसी के साथ यहाँ पर आपको एक apple watch ultra का pop up दिख रहा होगा आपको उस पर click कर देना है click करने के बाद आपके सामने एक option आएगा जिसमें आपको answers देना है then यहाँ पर आपको एक start pairing का option दिख रहा होगा इस option पर आपको maximum 2-3 बार click करना है अगर आपको तब भी कुछ चीजे show ना हो तो आपको यहाँ से directly exit कर लेना है उसी के साथ आप लोग देख सकते हो top corner पर हमें पहले connect का option दिख रहा था कैसे आपको अपनी apple watch ultra को अपने ios device के साथ connect करना है सबसे पहले आपको अपने ios device में camera को on कर लेना है उसी के साथ smart watch में आपको QR code मिलता है उसको आपको scan कर लेना है scan करने के बाद यह आपको direct app store ले जाएगा वहाँ से आप easily daily fit application को download कर सकते हो अपने ios device में application download होने के बाद आपको directly device के option पर चल जाना है वहाँ पर आपको top corner पर connect का option दिख रहा होगा वहाँ पर आपको click कर देना है then यहाँ पर आपको apple watch ultra का pop up दिख रहा होगा वहाँ पर आपको click करके सबी चीजों को सबी permissions को allow कर देना है जैसा कि आप लोग देख सकते हो watch काफी fastly connect हुई है ios device के साथ as compared to android device then चली आप मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको अपने android device में customer's wallpaper को set करना है application में आपको एक dial setting का option मिलेगा वहाँ पर आपको click कर देना है click करने के बाद यहाँ पर आपको top corner पर दो options मिलेंगे camera का और albums का आपको albums के option पर चल जाना है then यह application आपको directly आपकी gallery में ले जाएगी वहाँ पर आपको कोई सी भी एक picture को select कर लेना है जो भी आप अपने customer's wallpaper में लगाना चाहते हो and आप चाहो तो अपने camera के थुरू भी pictures को click करके customer's wallpaper set कर सकते हो so guys यहाँ पर मैंने average quality में एक watch का picture select किया है ताकि मैं आपको overall customer's wallpaper की quality बता सकूँ इस apple watch ultra में picture select करने के बाद आपको उसी picture पर click कर देना जो picture आपने select किया है then यहाँ पर आपको दो options दिख रहोंगे आपको okay पर click कर देना है उसी के साथ यह customer's wallpaper का जो process है start हो जाएगा आपकी smart watch में almost guys यह process complete हो चुका है and जो wallpaper है वो भी हमारी smart watch में लग गया है चली अब मैं आपको इस wallpaper की overall quality भी show कर देता हूँ कि किस type की quality आती है customer's wallpaper में मेरे point of view से मुझे इसकी quality average लगी बट मैं आपके साथ एक चीज़ share करना चाहता हूँ वो यह है कि अगर आप camera से clicked pictures को customized wallpaper में set करते हो तो उस time जो wallpapers हैं आपको अच्छी quality में देखने को मिलेंगे उसी के साथ application में अगर other features की बात की जाया है तो यहाँ पर आपको flip wrist light screen का एक option मिल जाता है जिसका use करके अपने hands की movement की through watch की light screen को on and off कर सकते हो बट यह feature इस smart watch में काफी slower करता है जिस वज़े से इसने मुझे काफी disappoint किया है और अगर आपको यह fact and information अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को like जरूर कर देना देन चली अब बात करते हैं कि कैसे आप iOS device के through apple watch ultra में customers wallpaper को set कर सकते हो customers wallpaper set करने के लिए सबसे पहले आपको dial settings में चल जाना है then यहापर आपको top corner पर वही same दो options मिलेंगे camera and album का इस बार मैं आपको camera से picture click करके customers wallpaper की quality show करूँगा picture select करने के बाद आपको उसी picture पर click कर देना है जो picture आपने select की है click करने के बाद आपके सामने दो options आएंगे आपको ok पर click कर देना है then जो process है वो start हो जाएगा आपके iOS device में Chinese language में कुछ इस टैप का लिखा हुआ आ रहा होगा so आपको कोई tension नहीं लेनी और जैसा कि आप लोग देख सकते हो customized wallpaper set हो चुका है अब मैं आपको इसकी quality शो कर देता हूँ overall मेरे personal overview से मुझे iOS device की wallpaper quality जादा बेटर लगी as compared to Android device चलिए guys अब बात करते हैं कि कैसे आपको इसी smart watch को purchase करना है अगर आप इसी smart watch को purchase करना चाते हो वो भी cheap rate में इसका link मैंने आपको description में provide करवा दिया है वहाँ से आप best rate में इसी smart watch को purchase कर सकते हो अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगी हो तो please वीडियो को like कर देना हम aim करते हैं 100 likes का I hope आप इस aim को जरूर complete करोगे उसी के साथ आपको नीचे एक subscribe बटन दिख रहा होगा टेक्रोनिक्स का उस पर आपको click कर देना है बिना कुछ सोचे मिलते हैं नेक्स वीडियो में